10.4 भारत में उपनिवेशवाद, सन 1756 से 1900। हमने कक्षा आठवीं में पढ़ा है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सन सत्रह में बंगाल के नवाब को प्लासी की लड़ाई में हराकर भारतीय उपमहाद्वीप पर ब्रिटिश साम्राज्य की शुरुआत की थी और इसके बाद किस तरह धीरे धीरे पूरा भारत उनके अधीन हो गया। इस पाठ में हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार औपनिवेशिक शासन ने भारत के समाज को प्रभावित किया। सन सत्रह के बाद भारत का औपनिवेशीकरण कई चरणों से गुजरा। प्रत्येक चरण का स्वरूप ब्रिटेन की बदलती जरूरत तथा भारतीयों के प्रतिरोध से निर्धारित हुआ। एक और औपनिवेशिक नीतियों के कारण भारत एक संपन्न देश से गरीब देश बना। दूसरी ओर भारत के लोग अंग्रेज़ों से संघर्ष करते हुए एक आधुनिक राष्ट्र का निर्माण कर पाए और उसे लोकतंत्र और समानता की ओर ले जा पाए। हमने भारतीय राष्ट्रवाद, लोकतंत्र और समानता के लिए संघर्ष की कहानी पढ़ी। यहाँ हम औपनिवेशिक नीतियों और उनके प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे। 10.4.1 एकाधिकारी व्यापार का दौर। शुरुआती दौर में ब्रिटिश उपनिवेशवाद के भारत में दो लक्ष्य थे। पहला लक्ष्य था भारत के साथ व्यापार में एकाधिकार स्थापित करना। ईस्ट इंडिया कंपनी यह सुनिश्चित करना चाहती थी कि वही विदेशों में भारतीय माल को बेचे ताकि कम से कम दाम में भारतीय किसान व कारीगरों से सामान खरीदकर अधिक से अधिक दाम में दुनिया भर में बेच सके। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय व्यापार व हस्तशिल्प के उत्पादन पर एकाधिकार स्थापित करने के लिए राजनीतिक शक्ति का प्रयोग किया। पहले से व्यापार में लगे भारतीय व्यापारियों को या तो व्यापार से हटा दिया गया या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन व्यापार करने को विवश किया गया। भारतीय शिल्पियों एवं बुनकरों को अपना माल कम कीमत पर ब्रिटिश कंपनी को बेचने के लिए विवश किया गया। इन सब के कारण भारत का विदेशों से व्यापार तो बढ़ा, लेकिन बुनकर एवं शिल्पियों को उचित कीमत नहीं मिली। दूसरा लक्ष्य था भारत से प्राप्त राजस्व पर नियंत्रण कर उसे ब्रिटेन के हित में उपयोग करना। ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में तथा संपूर्ण एशिया व अफ्रीका में अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए युद्ध करना पड़ता था। इसके लिए अत्यधिक धन की आवश्यकता होती थी। इसे भारत से प्राप्त राजस्व से ही निकालने की कोशिश हुई। ज़्यादा राजस्व के लिए ज़्यादा भूभाग पर नियंत्रण जरूरी था। इसके लिए भारत के विभिन्न भागों को जीतकर ब्रिटिश भारत में मिलाने की कोशिश हुई।
जो इलाके कंपनी के अधीन हुए, वहाँ पर कंपनी ने नई प्रकार की भू राजस्व व्यवस्था लागू की, जिसके तहत जमींदार ज़मीन के मालिक बने और ज़मीन पर निजी स्वामित्व स्थापित हुआ। अंग्रेज़ों को उम्मीद थी कि इससे उन्हें अधिकतम भू राजस्व मिलेगा। इस नीति का दूरगामी असर यह पड़ा कि किसानों की स्थिति लगातार बिगड़ती गई और वे अभूतपूर्व मानव निर्मित अकालों के शिकार होने लगे। वे बढ़ते हुए राजस्व को अदा करने के लिए ऋण लेकर साहूकार के चंगुल में फंसते गए। 10.4.2 दूसरा दौर, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति और भारत का उपनिवेशीकरण। सन 1750 से 1800 में ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति शुरू हो रही थी। एकाधिकारी व्यापार व्यवस्था उद्योगपतियों के हितों के अनुकूल नहीं थी। वे नहीं चाहते थे कि भारतीय कपड़े यूरोप में बिके। उल्टा वे चाहते थे कि भारत उनके कारखानों में निर्मित कपड़े खरीदे। उन्होंने दबाव डाला कि भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी, जो महज व्यापारियों का एक समूह था, का नियंत्रण समाप्त हो। धीरे धीरे ब्रिटेन की संसद ने भारतीय मामलों पर दखल बढ़ाया और ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को सन 1813 में समाप्त कर दिया। सन अठारह के स्वतंत्रता संग्राम के बाद संसद ने भारत का प्रशासन सीधे अपने हाथों में ले लिया। भारत की व्यापारिक नीतियों में बहुत सारे बदलाव किए गए। ब्रिटेन से आने वाले सामानों पर आयात शुल्क को या तो कम किया गया या फिर समाप्त कर दिया गया, ताकि भारत में अंग्रेज़ी कारखानों में बना सामान बिक सके। हमने पिछले अध्याय में इसके बारे में पढ़ा और इन नीतियों का भारतीय बुनकरों पर पड़ने वाले प्रभाव पर भी विचार किया। लाखों जुलाहे जो कल तक कपड़ा बनाने के काम में लगे हुए थे, बेरोजगार हो गए और कोई काम धंधा नहीं मिलने पर वे सभी खेती करने लगे। इससे कृषि पर आबादी का दबाव बढ़ने लगा। उतनी ही ज़मीन पर अधिक लोग निर्भर हो गए। इस पूरी प्रक्रिया को भारत का निरुद्योगीकरण कहा जाता है। इससे हिंदुस्तान गरीब देशों की श्रेणी में आ गया। भारत के गरीब होने के पीछे एक और कारण था विभिन्न तरीकों से अंग्रेज़ों द्वारा भारत से धन इंग्लैंड भेजा जाना। भारतीय राजाओं के खजानों की लूट, अंग्रेज़ी सैनिकों व अफसरों के वेतन आदि के रूप में भारतीय धन इंग्लैंड भेजा गया। ये भुगतान भारत के किसानों के द्वारा चुकाए गए करों से होता था।
औद्योगिकरण के लिए नील, कपास, पटसन जैसे कच्चे माल और अनाज, चाय और शक्कर जैसी कृषि उपज की अधिक ज़रूरत थी। इन्हें सस्ते में खरीदकर वे ब्रिटेन भेजना चाहते थे। औपनिवेशी सरकार ने किसानों पर दबाव डाला कि वे इन्हें व्यापारिक फ़सलों के रूप में उगाएँ और बेचें। चूँकि किसानों को लगान चुकाना था, वे विवश थे। व्यापारिक कृषि को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने अनेक सिंचाई परियोजनाओं को अंजाम दिया, जिससे खेती के लिए पर्याप्त पानी मिल सके। साथ साथ उसने देश के प्रमुख कृषि क्षेत्रों को बंदरगाहों से जोड़ने के लिए रेल लाइनें बिछाई। भारत में रेलवे के विकास के लिए अधिकांश सामान इंग्लैंड से खरीदा गया। इस कारण वहाँ के लोहा उद्योग को काफ़ी फ़ायदा हुआ। इस प्रकार भारतीय कृषि को ब्रिटिश उद्योगों की ज़रूरत के अनुसार ढाला गया। नकदी फ़सल का उत्पादन बढ़ा और कपड़ों की जगह उनका निर्यात होने लगा।